Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार मित्रों, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर। साथियों, टीचिंग मेथड की आपके लिए 77 क्लास लेकर आप आया हूं और यहां पर आज बात करने वाले हैं रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि के बारे में। साथियों, अभिक्रमित अनुदेशन विधि का आपने नाम बहुत अच्छी तरह से सुन रखा होगा, लेकिन इसको इतनी डिटेल में आपने कभी भी नहीं पढ़ा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस शानदार क्लास को। साथियों, आपके सुबह आठ बजे हिंदी का एकल शब्द, पर्यायवाची और विलोम शब्द से संबंधित तीस बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का टेस्ट लिया जाएगा, जिसमें आपको पीडीएफ आंसर सहित प्रदान कर दी जाएगी। और सुबह दस बजे पर्यावरण का परिवार और सामाजिक बुराइयों से संबंधित पचास प्रश्नों का टेस्ट लिया जाएगा और पीडीएफ भी आपको अवेलेबल करा दी जाएगी आंसर सहित। तो मित्रों, दोनों टेस्टों को जरूर दें और किसी भी टेस्ट के किसी भी प्रश्न में अगर कोई आपत्ति लगती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। मित्रों, शुरू करते हैं रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि को। साथियों, अभिक्रमित अनुदेशन विधि के पांच प्रकार है। पहला प्रकार पढ़ रहे हैं रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि। इसको बाह्य या अवरोही अभिक्रमित अनुदेशन विधि के नाम से भी जाना जाता है और इसके जनक हैं मित्रों स्किनर व जेम्स ली होलैंड। तो मित्रों देखिए, रीट के एग्जाम में सेकंड लेवल में सामाजिक के अंतर्गत इस विधि में से दो तीन बार प्रश्न पूछ लिया गया है। तो मित्रों याद रखना है, रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि का जनक बार बार पूछा जाता है। इसके जनक हैं स्किनर व जेम्स ली होलैंड। साथियों, रेखीय अभिक्रमित अभिक्रमित अनुदेशन विधि के बारे में देखते हैं कि जो रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि होती है उसमें जो पाठ्य वस्तु होती है, ठीक है, जिस चीज़ को बालक को आप पढ़ाते हो, जिस चीज़ को, उसको आप छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित कर लेते हो। जैसे मान लीजिए कोई सा भी एक पार्ट है, उसके अनेक छोटे छोटे भाग आपने कर लिए। अब देखिए, आप एक एक भाग को अच्छी तरह से बालक को पढ़ाएंगे। जैसे मान लीजिए कि भाई कोई भी एक पाठ पाठ है, उसको आपने दस भागों में वर्गीकृत कर दिया। कितने भागों में? दस भागों में। अब जैसे आपने पहला भाग बच्चे को पढ़ाया, समझाया, उसके बाद दूसरे भाग को समझाने से पहले पहले भाग में से कोई रिक्त स्थान से संबंधित प्रश्न या कोई निबंधात्मक प्रश्न पूछा जाता है। और यदि बालक उस प्रश्न को सही नहीं कर पाता है तो बालक से यूँ बोला जाता है कि आप वापस उस भाग को दोबारा पढ़िए, उसको दोबारा उस भाग को पढ़ना पड़ता था। और यदि बालक इस प्रश्न का उत्तर सही दे देता है तो भी उसको अगला पद पढ़ने को कहा जाता है। तो मित्रों, इस प्रकार से इस विधि में जो पाठ्य वस्तु होती है उसको छोटे छोटे भागों में बांट करके बालक को सिखाया जाता है। चलिए देख लेते हैं मैं इसमें, जैसे आपने बालक को मान लीजिए कि भाई अलग अलग छोटे छोटे भागों में बांट दिया और आपने नाम दिया F one, F two, F three, F four, इस प्रकार से आपने अलग अलग भागों को नाम दे दिया। अब जैसे आपने एफ वन को बच्चे को पढ़ा दिया, अब जैसे एफ वन का चैप्टर पूरा हुआ उसके बाद में बालक से रिक्त स्थान से संबंधित या निबंधात्मक प्रश्न पूछे जाते थे। तो देखिए मित्रों, चलिए इसको देखते हैं आगे। हालांकि मैंने ये समझा दिया है आपको, लेकिन फिर भी इसको और अच्छी तरह से समझ लेते हैं। मित्रों, जब पाठ्य वस्तु को छोटे-छोटे पदों के रूप में क्रमबद्ध रूप से एक रेखीय क्रम में व्यवस्थित किया जाता है तो इसे रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि कहते हैं। मतलब छोटे-छोटे भागों में एक निश्चित तरीके से एक रेखीय रूप में अगर उस पाठ्य वस्तु को बालक को के सामने प्रस्तुत किया जाएगा तो उसको ही रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि कहेंगे। मित्रों, इस विधि में अध्यापक विद्यार्थियों को प्रथम पद पढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं, फिर रिक्त स्थान में एक निबंधात्मक अथवा रिक्त स्थान पूर्ति संबंधित प्रश्न करते हैं। मैंने बताया था जैसे कि पहला पद पढ़, बालक ने पढ़ लिया, ठीक है, पहला पद बालक ने पढ़ लिया। अब इसके बाद में ये पद पढ़ते ही बालक से यहाँ पे इस पद से संबंधित कोई निबंधात्मक या रिक्त स्थान संबंधी प्रश्न पूछा जाता है, जिसका उत्तर विद्यार्थियों को लिखकर देना होता है। अब देखिए, बालक ने ये चीज़ तो पढ़ा है, इस पद को पढ़ा है, यहाँ पर बालक से क्वेश्चन पूछा गया। अब बालक को इस क्वेश्चन का उत्तर लिख करके देना पड़ता था। यदि उत्तर गलत हो जाता है तो विद्यार्थी को पुनः पूर्व पद पढ़ने को कहा जाता है, और यदि उत्तर नहीं सही हो जाता है तो उसे अगला पद पढ़ने को कहा जाता है। देखिए मित्रों, कि मान लीजिए कि ये जो प्रश्न पूछा है यहाँ पर बालक ने उत्तर गलत दे दिया, तो फिर उससे बोला कि वापस इस पद को पढ़िए आप, और फिर उसके बाद में उस बालक उस पद को दोबारा पढ़ता था और उस पद को पढ़ने के बाद में वापस उससे प्रश्न पूछा जाता था। अगर बालक ने सही उत्तर दे दिया तो फिर उससे अगला जो दूसरा पद है वो पढ़ने को कहा जाता था, फिर उससे संबंधित रिक्त स्थान या निबंधात्मक प्रश्न पूछ लिए जाते थे। मित्रों, इस प्रकार विद्यार्थी स्वगति के आधार पर संपूर्ण पाठ्यवस्तु को सीख जाता है। साथियों, समझिए इस चीज को। स्वगति के आधार का मतलब ये है कि बालक जिस गति से सीख सकता है उसी गति से बालक पाठ्यवस्तु को इस विधि में सीखता है। ऐसा नहीं है कि जो प्रतिभाशाली बालक है तो तीव्र गति से सीख लेगा, जो मंदबुद्धि बालक है तो टाइम ज़्यादा लगाएगा। मतलब उसकी सीखने की जो गति है वो उसी प्रकार से इस विधि के आधार पर सीखता है। अब बात करेंगे रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि के सोपान। तो मित्रों, रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि के तीन सोपान होते हैं कि सबसे पहले तो शिक्षण कराया जाता है, फिर अभ्यास करवाया जाता है और फिर परीक्षण करवाया जाता है। ये तीनों सोपान रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि के मित्रों होते हैं। अब बात करने वाले हैं रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि के गुणों के बारे में और फिर इसके दोषों के बारे में भी जरूर देखेंगे। तो मित्रों, समझ में तो आया ना कि रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि क्या है, कि पाठ को छोटे-छोटे भागों में बांट दिया और उसको जो पहला भाग है उसको पढ़वाया, बालक से प्रश्न पूछा, प्रश्न बालक ने लिख करके दिया, अगर गलत दिया तो दोबारा उस चीज़ को वापस पढ़िए और सही दिया तो अगले पैसेज पे चले जाइए। यही मित्रों कौन सी है? रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि। तो चलिए इसके गुणों को भी देखेंगे, इसके दोषों को भी देखते हैं। तो साथियों इसके गुणों को देखते हैं पहले कि अभिकर्मित जो रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि है इसके कौन कौन से गुण हैं। पहला गुण आता है बाल केंद्रित एवं मनोवैज्ञानिक विधि है। देखिए बाल केंद्रित व मनोवैज्ञानिक विधि कैसे है, क्योंकि बालक इस विधि में क्रिया करके सीखता है। बालक से कोई चीज़ पढ़वाई जाती है, फिर उसके बाद में उससे प्रश्न पूछा जाता है, फिर वो प्रश्न का उत्तर देता है, गलत होता है तो वापस बालक से वही चीज़ पढ़वाई जाती है। तो मित्रों ये बाल केंद्रित और मनोवैज्ञानिक विधि है। दूसरा है प्राथमिक व माध्यमिक स्तर पर उपयोगी विधि है। देखिए माध्यमिक की कहा है, उच्च माध्यमिक की नहीं, नहीं कहा है। तो जो प्राथमिक स्तर के बालक होते हैं और जो माध्यमिक स्तर के बालक होते हैं उनके लिए ये एक उपयोगी विधि मानी जाती है। कमजोर व मंदबुद्धि बालकों हेतु उपयोगी विधि है। मित्रों बहुत बार यहाँ से प्रश्न आने का चांस है, बहुत ही बार, मतलब अलग-अलग एग्जाम में ये प्रश्न आ सकता है कि रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि किन बालकों के लिए अधिक उपयोगी है। तो आपका आंसर रहेगा कमजोर व मंदबुद्धि बालकों के लिए, क्योंकि इसमें स्वगति से सीखा जाता है। पदों का आकार छोटा होता है, अतः पदों की संख्या इसमें अधिक होती है। देखिए जो पद होते हैं, मतलब जो भाग होते हैं पाठ्य वस्तु के, उनको बहुत ही छोटे-छोटे आकारों में बांटा जाता है। इसलिए मित्रों यहाँ पदों का आकार कैसा होता है, छोटा होता है, और छोटा अगर पदों का आकार रहेगा तो पदों की संख्या भी इस विधि में ज़्यादा रहती है। निम्न स्तरीय उद्देश्यों की प्राप्ति इसमें हो जाती है। निम्न स्तरीय उद्देश्य मतलब जो ज्ञानात्मक उद्देश्य है, ठीक है, ज्ञानात्मक उद्देश्य की प्राप्ति यहाँ पर मित्रों हो जाती है। बाह्य अनुक्रिया पर ध्यान दिया जाता है, अतः इसे बाह्य अभिक्रमित अनुदेशन विधि भी कहते हैं। मित्रों बाह्य अभिक्रमित अनुदेशन विधि कहने का सिर्फ एक ही कारण है कि जो बाह्य अनुक्रिया है, मतलब बालक से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनको ध्यान में रखा जाता है कि बालक कुछ सीख रहा है या नहीं सीख रहा है, उसके उत्तर को देखा जाता है। इस प्रकार मित्रों बाह्य अनुक्रिया पर इस विधि में ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, इसलिए ये बाह्य अभिक्रमित अनुदेशन विधि भी कहलाती है साथियों। चलिए नेक्स्ट सातवां इसका गुण देखेंगे। अकेला अध्यापक सभी कक्षाओं का शिक्षण इस विधि से कर सकता है। देखिए अकेला अध्यापक सभी कक्षाओं से, मान लीजिए कि भाई कक्षाओं में मास्टर नहीं है, वहाँ पे स्कूल में मास्टर नहीं है, अब कोई भी एक अकेला अध्यापक की कक्षा ज़्यादा है तो अध्यापक ने क्या किया, पाठ्य वस्तु को छोटे-छोटे भागों में बांटा और बांट करके और उसमें से एक एक प्रश्न सभी जगह पर लिख दिया। अब बालक जैसे जैसे सीखेंगे उत्तर लिख कर लाएंगे, अध्यापक को बता देंगे। तो मित्रों इस प्रकार अकेला अध्यापक भी सभी कक्षाओं का शिक्षण इस विधि के माध्यम से कर सकता है। नेक्स्ट है लेखन कौशल का विकास होता है और रोचक विधि है। मतलब यहाँ पर छात्रों का जो परीक्षण किया जाता है, मतलब छात्रों से जो प्रश्न करवाया जाता है वो कैसे करवाया जाता है, लिख करके। मतलब बालक उस चीज़ को लिखते हैं और फिर अध्यापक उसको चेक करते हैं। तो मतलब यहाँ पे लेखन कौशल का विकास भी इस विधि से होता है। तत्काल प्रतिपुष्टि प्रदान की जाती है। प्रतिपुष्टि प्रदान कैसे करेंगे कि मित्रों जैसे मान लीजिए जो बालक है उसने अगर गलत दिया तो तत्काल उससे बोल दिया कि भाई आप वापस उस चीज़ को दोबारा पढ़िए, और सही अगर उत्तर दिया तो उससे बोल दिया जाता है कि चलिए आप नेक्स्ट पैराग्राफ पे आ जाइए। तो ये होता है तत्काल प्रतिपुष्टि प्रदान करना। स्मरण शक्ति का विकास होता है, बालक ने जो चीज़ पढ़ी है वो ही उसको लिखता है सोच करके, तो बिल्कुल स्मरण शक्ति का भी विकास इसमें होता है। पाठ्यक्रम समय से समाप्त इस विधि से हो जाता है। तो मित्रों ये तो थे अभिक्रमित जो रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि है उसके गुण। अब बात करने वाले हैं रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि के दोष के बारे में। तो पहला दोष आता है प्रतिभाशाली बालकों के लिए ये अनुपयोगी विधि है, क्योंकि प्रतिभाशाली बालक किसी भी पाठ्य वस्तु को बहुत ही छोटी-छोटी इकाइयों में पढ़ना पसंद नहीं करते हैं, बल्कि उनको जो इकाइयाँ हैं वो कठिन इकाइयाँ जो होती है, जो एक साथ समग्र इकाई होती है, उनका अध्ययन करना वो पसंद करते हैं। इसलिए ऐसा माना गया है कि जो रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि है वो प्रतिभाशाली बालकों के लिए अनुपयोगी है, और किन बालकों के लिए उपयोगी है, मंदबुद्धि बालकों के लिए। इस विधि से व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त नहीं होता है, सिर्फ जो किताब में लिखा होता है या जो पैराग्राफ दिया होता है सिर्फ वही ज्ञान बालक को इसमें प्राप्त होता है, ओनली सैद्धांतिक ज्ञान। यदि विद्यार्थी का उत्तर गलत हो जाता है तो छात्र को ये पता नहीं लग पाता कि उसका उत्तर गलत क्यों है, उससे सिर्फ ये बोल दिया जाता है कि दोबारा आप पैराग्राफ को पढ़िए, यूँ नहीं बताया जाता कि उसका उत्तर गलत क्यों है। निदानात्मक व उपचारात्मक विधि नहीं है। मित्रों यहाँ पर उपचार नहीं किया जाता है, ठीक है। उपचार कैसे नहीं किया जाता कि अगर छात्र ने गलत उत्तर दिया तो उसका उपचार नहीं करेंगे, बल्कि वापस दोबारा उस पैराग्राफ को पढ़ने को कहा जाता है। बच्चों में रटने की प्रवृत्ति का विकास इस विधि से होता है। बालक उस चीज़ को रटने लग जाता है कि मुझे इसका उत्तर ये देना है, और नकल करने की प्रवृत्ति का विकास भी इस विधि से होता है। तो मित्रों ये था रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि। बाकी आपके सिलेबस में तीन ही अभिक्रमित अनुदेशन विधि के प्रकार है, और जो लास्ट के दो मैंने लिखाए थे वो आपके सिलेबस में नहीं है, तो उन दोनों को लगभग मैं नहीं पढ़ाऊंगा, लेकिन इन तीनों विधियों को अच्छी तरह से पढ़ाऊंगा। आपने अगर इन तीनों विधियों को पढ़ लिया तो यूँ मानिए कि लगभग आपके इसमें से प्रश्न गलत नहीं होंगे। मित्रों सुबह आठ बजे वाला हिंदी का तीस प्रश्नों वाला टेस्ट देना नहीं भूले, पीडीएफ बिल्कुल साथ में मिलेगी। और पर्यावरण का सुबह दस बजे पचास प्रश्नों का टेस्ट है, कहीं भी एक साथ आपको मिल जाए तो मेरी गारंटी विथ आंसर की। बहुत ही मेहनत लगी है मित्रों, तो सुबह दस बजे जरूर आए और सुबह आठ बजे हिंदी का जो दोनों लेवल वालों के लिए टेस्ट है उसको जरूर सोल्व करें। इस टेस्ट में आपको एक भी आंसर में मिस्टेक नहीं दिखेगी, और अगर फिर भी दिखती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जाए, क्योंकि त्रुटि संशोधन में वहाँ पर कर दूंगा। आपको पता होगा कि मानवीय बुधा जो भूल है वो हो सकती है मित्रों, ठीक है। मिलते हैं बहुत ही जल्द सुबह आठ बजे वाले हिंदी का जो टेस्ट है उस वीडियो में।